StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, आपने बिल्कुल सही पढ़ा, that is कि भारत की vande bharat ने bullet train का भी रिकॉर्ड तोड़ा है। यहां पर आप न्यूज देख सकते हो, new Vande Bharat breaks bullet train record at 100 kilometre per hour speed in 52 seconds. तो इसको डिटेल से समझेंगे कि एग्जैक्टली है क्या और भारत जो है वो किस तरीके से अब अपनी जो प्रीमियम ट्रेनें हैं जैसे शताब्दी, राजधानी, इन सबको फेज आउट कर देगा और किस तरीके से प्लानिंग हो रही है यहां पर इन सभी ट्रेनों को vande bharat train से रिप्लेस करने में। काफी कुछ जानने को इस वीडियो के अंदर। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले ध्यान रखिएगा यूपीएससी का Batch ज्वाइन कर सकते हैं दोस्तों आप। 14 सितंबर से ये पूरा Batch स्टार्ट हो रहा है at a very affordable rate. You just have to use the code Ankit live हमारे वेबसाइट और ऐप पे जाके, और वहां पर 19,000 में ये पूरा कोर्स आपको मिल जाएगा, जिसके अंदर कई फीचर्स हैं, जैसे सारी क्लासेस लाइव पढ़ाई जाएंगी, नोट्स कराए जाएंगे, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस आपके मेंस exam के लिए, रिविजन टेस्ट होगा, एमसीक्यू हो गया, डेली Current Affairs, ये सब कुछ आपका Prelims के लिए कराया जाएगा और एक मेंटर भी दिया जाएगा। कोई दिक्कत है, प्रॉब्लम है, आप अपने मेंटर से पूछ सकते हो। मतलब होल तैयारी आप सोच के देखिए, इतने सारे फीचर्स के साथ सिर्फ आपको 19,000 में मिल रहा है। तो हरी अप, यहां पर आप ज्यादा से ज्यादा फायदा उठा सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको एमसीक्यूज भी अटेम्प्ट करना है तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं एग्जैक्टली हो क्या रहा है। देखो, एक तो चीज आप ध्यान रखिएगा, भारत के अंदर इस समय दो vande bharat train चल रही है, हम सबको पता है। एक तो जो है न्यू दिल्ली से आपका जम्मू की तरफ जाती है और दूसरा न्यू दिल्ली से आपका बनारस जाती है। ये हम सबको पता है कि यहाँ पर दो चल रहा है। लेकिन जो तीसरी ट्रेन है vande bharat की, उसका third trial semi high speed train हम सबको पता है, उसका थर्ड ट्रायल सक्सेसफुली कंप्लीट हो गया है अहमदाबाद और मुंबई के बीच में। या आप देख सकते हो जो वेस्टर्न रेलवे का ट्वीट आया है, the trial run of Vande Bharat Express was conducted between Ahmedabad and Mumbai today. और इसी को लेकर अब बताया जा रहा है कि बहुत ही जल्द वहां पर भी इसको लॉन्च किया जाएगा और धीरे-धीरे देश के कई हिस्सों में आपको ये लॉन्च होता हुआ देखने को मिलेगा। लेकिन सबसे खास बात इस बार के ट्रायल में जो देखने को मिली वो ये है कि इसकी जो स्पीड है वो 0 टू 100, आप ध्यान रखिएगा, bullet train जब हम सोचते हैं, बात करते हैं तो बहुत ज्यादा हाई स्पीड होती है। जब हम फास्टेस्ट ट्रेन्स की बात करते हैं तो 300, 350, 450 किलोमीटर पर आवर, इसके हिसाब से हम देखते हैं। लेकिन मैं उसके रिकॉर्ड की बात नहीं कर रहा हूं। जाहिर सी बात है कि vande bharat उतने स्पीड से नहीं जा सकती, लेकिन जो इनिशियल फेज होता है 0 टू 100 तक की जो दूरी होती है 100 किलोमीटर पर आवर जो स्पीड तय करना होता है, उसको सिर्फ 52 सेकेंड्स में ही vande bharat ने कंप्लीट कर लिया। और जो bullet train होती है उसको लगभग 55 सेकेंड लग जाते हैं। तो आप सोचिए, यहां पर साफ दिख रहा है कि bullet train का रिकॉर्ड तोड़ा है। अब आपने में, आप में से कई लोग सोचेंगे कि ऐसा कैसे पॉसिबल है। देखो, आपने जापानीज मैगलेव ट्रेन के बारे में सुना होगा, वर्ल्ड्स फास्टेस्ट ट्रेन। इसके अलावा जो शंघाई मैगलेव ट्रेन भी होता है, इन सब के अंदर जो टेक्नोलॉजी यूज की जाती है इन बुलेट ट्रेन के अंदर, वो क्या होता है, मैग्नेटिक लेविटेशन का टेक्नोलॉजी होता है, राइट। और उसमें अगर आप देखोगे ना, जब ट्रेन खड़ी रहती है, जब एकदम स्टिल पोजीशन पर रहती है, तो ट्रेन बेसिकली रबर व्हील्स के ऊपर रहती है। फिर धीरे धीरे क्या होता है, वहां पर जब स्टार्ट होती है ट्रेन, मतलब कि जीरो टू लेकर 150 किलोमीटर पर आवर तक अगर आप देखोगे तो बहुत तेजी से वो तय नहीं करती, उसको थोड़ा सा टाइम लगता है। लेकिन एक बार जब वो मैग्नेटिक लेविटेशन अचीव कर लेती है, मतलब कि वो वो जो जो आपका ट्रैक होता है उससे थोड़ा सा ऊपर होती है, हवा में होती है आपका, और इसी की वजह से उसके अंदर फ्रिक्शन कम होता है और वो इजीली जो है आपका फास्टेस्ट बन जाती है, मतलब तेजी से आपका रन कर सकती है। तो आपको समझना है, जब हम bullet train की बात करते हैं तो वो इनिशियल फेज में बहुत तेजी से नहीं दौड़ती, लेकिन vande bharat train जैसा कि आपको पता होगा ये सेमी हाई स्पीड ट्रेन है, इसके अंदर 16 कोचेज होते हैं और हर एक कोच ध्यान रखना है सेल्फ प्रोपेल्ड होता है। अब आप में से सोचोगे कि ये सेल्फ प्रोपेल्ड का मतलब क्या है। जैसे कि अगर आपको पता हो vande bharat, इसके आगे कोई इंजन नहीं लगा होता, ये हम सबको पता है, इंजन नहीं लगा होता तो बेसिकली क्या है ना कि डायरेक्ट जो पावर है वो आपका इलेक्ट्रिसिटी से, इस ट्रेन को जो पावर मिलती है वो इलेक्ट्रिसिटी से मिलती है, और हर एक कोच के ऊपर यहां पर जो पावर लाइन है उसके माध्यम से आपको ये देखने को मिलेगा। इनफैक्ट जैसे कि मैं आपको एग्जांपल बताता हूं, ज्यादातर आप में से दिल्ली मेट्रो में ट्रैवल किया होगा, नोटिस करना कि दिल्ली मेट्रो में हर एक जो कोच होता है उसमें आप देखोगे यहां पर वो ऊपर इलेक्ट्रिफिकेशन से ज्वाइंट होता है। ये आप देख रहे हो ना, यहाँ पर हर एक कोच का, यहाँ पर भी अगर आप देखो ये वाला कोच भी ज्वाइंट है, यहाँ भी ज्वाइंट है, तो हर एक कोच को क्या है कि पावर मिलती है, सेल्फ प्रोपेल्ड होता है हर एक कोच, और जिसकी वजह से उसके पास ज्यादा ताकत होती है और उसको जल्दी रोकने में, जल्दी फास्ट स्पीड करने में आसानी होता है। लेकिन bullet train उसको इतना इजीली अचीव नहीं कर पाती, bullet train को थोड़ा सा समय लगता है, उसके बाद वो तेजी से फिर रन करने लगती है। इसीलिए मैंने आपको बताया कि zero to hundred kilometre per hour ये अचीव किया है यहां पर हमारी vande bharat ने सिर्फ 52 सेकंड्स के अंदर, और जो bullet train है उनको लगभग 55 सेकंड्स लग जाते हैं। वैसे मैं आपको ये भी बता दूं कि जो पहली जनरेशन की vande bharat है, जो बनारस जाती है, काशी जाती है और जो जम्मू जाती है, वो वाली vande bharat को zero to hundred kilometre per hour achieve करने में उतना ही लगभग समय लग गया था जितना bullet train के आसपास लगता है, और उसकी मैक्सिमम स्पीड 160 किलोमीटर पर आवर होती है। लेकिन ये वाला जो अभी ट्रायल चल रहा है, जो अहमदाबाद मुंबई वाला मैंने आपको बताया, उसकी maximum speed 180 kilometre per hour आपको देखने को मिलेगी। और इसका कारण ये बताया जा रहा है कि जो नई वाली vande bharat है उसका वेट कम किया गया है, 38 टन्स लगभग जो है उसका वेट कम किया गया है। इनफैक्ट ये जो मैक्सिमम स्पीड हम बात कर रहे हैं ना 180 kilometre per hour, I am sure कि आपने रिसेंटली सोशल मीडिया में काफी देखा होगा कि इस तरह से ग्लास रखकर, इनफैक्ट जो हमारे खुद रेलवे मिनिस्टर है हमारे वैष्णव जी, उनके द्वारा यहाँ पर बताया गया किस तरह से देखिए vande bharat train के अंदर ये ग्लास रखा हुआ है फुल ऑफ वाटर, और आप देख सकते हो इसमें 181 किलोमीटर पर आवर के हिसाब से लगभग आपको दिख रहा होगा, लेकिन उसके बावजूद भी यहाँ पर एक ड्रॉप पानी भी आपका नहीं गिरा। तो ये दिखाता है कि जिस क्वालिटी से बनाया जा रहा है, क्योंकि उनका यही कहना है कि हमारा मकसद सिर्फ ट्रेन प्रोड्यूस करना नहीं है, जो ट्रैक्स हैं उनको भी प्रॉपर तरीके से मेंटेन करना है ताकि हाई स्पीड के दौरान भी जो जर्नी है वो आपकी कंफर्टेबल हो सके। तो ये जब ये जब हुआ, जब हमने करके दिखाया भारत ने, तो it shook the world, ऐसा यहाँ पर अश्विनी वैष्णवों का कहना था इसके माध्यम से। और साथ ही साथ वो ये भी कह रहे थे कि आगे चलकर जो बाकी के 72 ट्रेन हैं, क्योंकि आपको पता होगा कि कोशिश हमारी ये है कि जो अगला 15 अगस्त आएगा तब तक 75 vande bharat train इसको लॉन्च कर देना है। तो let's see क्या वो अचीव हो पाता है कि नहीं। लेकिन मैं आपको ये बताऊं कि यहां पर जो नया वाला vande bharat train आया उसमें और भी कई फीचर्स इंक्लूड किए गए हैं। वाईफाई हो गया, 32 इंच एलसीडी टीवी हो गया, एनर्जी एफिशिएंट एसी होगा, dust free clean air cooling होगा उसके अंदर, इसके अलावा साइड रिक्लाइनर सीट फैसिलिटी होगा सभी कोचेस के लिए। पहले वाले vande bharat में ये सिर्फ आपका जो एग्जीक्यूटिव अपर क्लास था उसी में इंक्लूड होता था। इसके अलावा automatic fire sensor, CCTV camera, 3 hour battery backup, GPS system, सब कुछ आपको इस वाले vande bharat train के अंदर देखने को मिलेगा। इसके अलावा मैं आपको एक और यहां पर चीज बताता हूं कि बहुत ही जल्द राजधानी, शताब्दी, दुरंतो जैसी प्रीमियम ट्रेनें इसको फेज आउट कर दिया जाएगा, ये इतिहास का पार्ट हो जाएंगी, क्योंकि अब सरकार की मंशा यही है कि आगे आने वाले समय में यहां पर जो Vande Bharat semi high speed train है, अब जब मैं सेमी हाई स्पीड कहता हूं तो बेसिकली इसकी स्पीड लगभग 160 किलोमीटर से लेकर 240 किलोमीटर पर आवर के आसपास हो सकती है। 250 किलोमीटर पर आवर की जब ऊपर जाती है ट्रेन तो उसको bullet train के अंदर काउंट कर लिया जाता है। और इसको पॉसिबल बनाने के लिए यहाँ पर जो सीनियर रेलवे मिनिस्ट्री ऑफिशियल्स हैं उनका ये कहना है कि हमें बहुत सारे इंप्रूवमेंट करें, करने पड़ेंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर में बदलाव करना पड़ेगा, चाहे इलेक्ट्रिसिटी का मामला हो, सिग्नलिंग सिस्टम का मामला हो, ट्रैक हो गया, रोलिंग स्टॉक हो गया। तो ये सेमी हाई स्पीड लगाना भी कोई आसान नहीं है। जो एग्जिस्टिंग ट्रैक है आप उसमें उसको नहीं चला सकते, आपको बहुत सारे ट्रायल रन कराने पड़ते हैं, देखना पड़ता है कहां पर प्रॉब्लम है, क्या दिक्कत है, और उसके अंदर बदलाव करना पड़ता है। इलेक्ट्रिसिटी के बारे में भी मैं आपको अभी आगे बताऊंगा, लेकिन आप देख सकते हो to make rail travel fast, comfortable and state of the art technology, यहां पर जो पहले के कोचेज होते थे, जैसे कि आपने आईसीएफ और एलएचबी कोचेज सुना होगा। आईसीएफ क्या होता था, जो पहले इंटीग्रल कोच फैक्ट्री से जो बनते थे ना कोचेज, उसको आईसीएफ कहते हैं, वो थोड़े पुराने होते थे। उसके बाद जो नए फीचर्स के साथ बेटर कोचेज आया वो एलएचबी आया, लेकिन ये सब हटाया दिया जाएगा और जो vande bharat जो आप ट्रेन देख रहे हो उसको यहां पर लाया जाएगा। वैसे यहां पर मैं आपको ये भी बताऊं तो लगभग चालीस हजार करोड़ का प्रोजेक्ट सरकार ला रही है, जिसके तहत ये पूरा 75 vande bharat train जो है चलाने की कोशिश है। और यहां पर जैसे मैंने आपको पहले बताया कि जो पहले वाला vande bharat train चल रहा था वो 160 किलोमीटर पर आवर उसकी मैक्सिमम स्पीड थी, जो नया वाला आने वाला है उसकी 180 होगी। और फिर आगे जैसे जैसे नए वर्जन्स आएंगे उसमें जो स्पीड है उसको और फर्दर इंप्रूव किया जाएगा, जैसे कि 200 किलोमीटर पर आवर, फिर 220, 240, इस तरह से कोशिश है यहाँ पर vande bharat train की स्पीड को बढ़ाने की। जो जो नए वर्जन्स आते रहेंगे उसके हिसाब से उसके अंदर बदलाव करता जाएगा और इसके अलावा उसके अंदर जो एम्यूनिटीज है वो भी बेटर करने की कोशिश की जाएगी। यहाँ पर बताया जा रहा है कि ऑलरेडी जो वर्क है दिल्ली हावड़ा और दिल्ली मुंबई वाले रूट पर वो स्टार्ट हो चुका है और बहुत ही जल्द वहां पर जितनी भी चीजें हैं उसको अपग्रेड किया जाएगा, चाहे ट्रैक हो गया, ब्रिजेस हो गया, बहुत सारी चीजें होती हैं जो आपको अपग्रेड करनी पड़ती है। इसके अलावा एक और जो इंपॉर्टेंट चीज होता है इन, इस तरह के ट्रेन चलाने में वो होता है कैब सिग्नलिंग सिस्टम। अब देखो कैब सिग्नलिंग सिस्टम क्या होता है, जैसे कि पहले क्या होता था, आपने देखा होगा कि जो ड्राइवर है उसको लगातार कंसंट्रेट करना होता था, ट्रेन जा रही है, आमने सामने एकदम बैठा हुआ है, उसको देखना होता था यहाँ पर ये सिग्नल आ रहा है कि क्या उसमें रेड है ग्रीन है क्या है, तो रेड है तो उसको स्टॉप हो जाना पड़ता था, ग्रीन है तो चल जाता था वो। लेकिन कैब सिग्नलिंग सिस्टम में ये सारी चीज़ें हट जाएंगी, वो डायरेक्टली जो सिग्नलिंग है उसके कम, उसके जो स्क्रीन है ट्रेन में जिससे वो देख रहा है चला रहा है वहां पर उसको दिखने लगेगा, तो उसको वो सब चिंता करने की जरूरत नहीं है। मतलब एक प्रकार से और ज्यादा सेफ बनाने की यहां पर कोशिश की जा रही है। कैब सिग्नलिंग, वैसे मैं आपको ये बता दूं कि जो कवच टेक्नोलॉजी है, मैंने इनफैक्ट इसके ऊपर वीडियो भी बनाया था कुछ समय पहले। कवच टेक्नोलॉजी ये क्या है, ये रिसेंटली यहाँ पर एक टेस्टिंग की गई थी कि मान लो ये पूरी ट्रेन आ रही है, यहाँ पर ध्यान से देखिए, ये एक पूरी ट्रेन इधर से आ रही थी और ये इधर आप देखो यहाँ पर एक सिंगल इंजन आ रहा था, या फिर मान लो दोनों तरफ से ट्रेन आ रही है आमने सामने, दोनों काफी ज्यादा स्पीड पर हैं, हंड्रेड किलोमीटर पर आवर की स्पीड है। लेकिन ये जो कवच टेक्नोलॉजी भारत का इंडिजिनस है, ध्यान रखिएगा कि जो फॉरेन में टेक्नोलॉजी मिलता है वो बहुत ज़्यादा महंगा है, तो उसको शायद भारत कह रहा था कि नहीं हम इसको अफोर्ड नहीं करेंगे, हम खुद से ये टेक्नोलॉजी बनाएंगे। और फाइनली हमने कवच टेक्नोलॉजी बनाया और जिसके माध्यम से मान लो कोई भी ट्रेन आमने सामने आती है वो कभी भी भिड़ भिड़ेगी नहीं, वो ऑटोमेटिकली यहाँ पर स्टॉप हो जाएगी, भले ही ड्राइवर करे ना करे उसको ऑटोमेटिकली स्टॉप कर दिया जाएगा क्योंकि ये आमने सामने यहाँ पर। तो ये कवच टेक्नोलॉजी बहुत मददगार साबित होने वाली है और कैब सिग्नलिंग के अंदर ये जो टेक्नोलॉजी है उसको भी इंक्लूड किया जाएगा। और दिल्ली हावड़ा दिल्ली मुंबई रूल रेल रूट पर इसको लगाने के लिए ऑलरेडी दस हजार करोड़ यहां पर अप्रूव कर दिए गए हैं ताकि जो कोलिजन्स होते हैं वो यहां पर ना हो सके। इसके अलावा जो एक और सबसे इंपॉर्टेंट है हाई, जो सेमी हाई स्पीड ट्रेन चलाने के लिए, वो होता है वर्ल्ड क्लास इलेक्ट्रिफिकेशन। एक्चुअली क्या है कि करंट में जितने भी इलेक्ट्रिक ट्रेन चलते हैं, इलेक्ट्रिक के पावर जनरेट होने के माध्यम से जो अभी चल रहे हैं करंट में ट्रेन, वो इलेक्ट्रिसिटी सफिशिएंट नहीं है, क्योंकि अगर हमें तेज स्पीड से चलाना है तो ज़्यादा पावर चाहिए, राइट। और इसी को देखते हुए यहाँ पर रेलवे बोर्ड ने ऑलरेडी जो कैपेसिटी पावर लाइंस है उनको इंक्रीज करना स्टार्ट कर दिया है, ताकि और उसके अंदर इतना सफिशिएंट पावर होगा कि अगर हम 260 किलोमीटर पर आवर के हिसाब से भी अगर ट्रेन को चलाना चाहते हैं तो भी चला सकते हैं। इतना ज़्यादा पावर जो है, जो इलेक्ट्रिफिकेशन है पूरा, वो कराने की जरूरत है। तो ये सब कुछ होने वाला है दोस्तों। यहाँ पर I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। और ये जो करंट में न्यूज़ आई थी कि bullet train का रिकॉर्ड टूटा है, वो क्यों टूटा है वो भी मैंने आपको बता दिया। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हैं जनवरी 2022 में Which of the following railway station was named Ekta Nagar? Again बहुत ही जो है आपका चर्चा में रहा था ये, और मैं आपको थोड़ा सा हिंट बता दूं तो आपने सुना होगा जो स्टैच्यू ऑफ यूनिटी है उसके पास ही ये स्टेशन है एकता नगर। तो जाहिर सी बात है स्टैच्यू ऑफ यूनिटी की हम बात कर रहे हैं सरदार वल्लभ भाई पटेल की, तो उसको एकता से जोड़कर देखते हैं, उसीलिए उसका नाम एकता नगर। तो कौन से रेलवे स्टेशन का नाम एकता नगर किया गया ये आपको बताना है। इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया यूपीएससी की तैयारी अब आप कर सकते हैं by using the code Ankit live, ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिले। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।